उसे बड़ी खबर प्रियंका गांधी ने पियम मोदी को चिठी लिखी है लखीमपूर केस को लेकर ये चिठी लिखी है प्रियंका गांधी ने इस बात की जानकारे खुद उन्होंने मीडिया के सामने दी लखीमपूर मामले पर सवाल उठाये हैं प्रियंका गांधी ने कहा की सरकार ने आरोपी को बचाने की कोशिश किये बहुत गंबीर आरोप लगाया है इसके अलाबा प्रियंका ने कहा कि लखीमपूर में किसानों के साथ प्रूरता को देश ने देखा है प्रियंका गांधी ने बड़ा सवाल उठाया है प्रियंका गांधी ने पीम मोधी को एक चिठी भी लिखी है और इस चिठी में उन्होंने लखीमपुर केस का जिक्र किया है दरसल लखीमपुर केस को लेकर ही प्रियंका गांधी ने प्रियंका गांधी को ये चिठी लिखी है लखीमपुर मामले पर प्रियंका गांधी ने सवाल उठाए है बहुत गंभीर आरोप प्रियंका गांधी ने लगाए है कहा कि सरकार ने आरोपी को बचाने की कोशिश की है लखीमपूर में किसानों के साथ प्रूता को देश ने देखा है कॉंग्रेस की महासची प्रियंका गांधी ने पीम मोदी को चिठी लिखी और लखीमपूर केस का इसमें जिक्र किया दरसल इसी को लेकर उन्होंने पूरी चिठी लिखी हुई है किसानों को लेकर लगतार कॉंग्रेस की यही कोशिश है किसान उसकी पक्ष में हो पहले कृशिय गानून बिल था लेकिन वो वापस होने के बाद अब मुद्दा लगता है बचा नहीं है इसलिए लख कीमपुर मामले को लेकर प्रियंका ने चिट्टी लिखी क्या कहा प्रियंका गांधी ने आई आई आपको वो भी सुन बाते हैं किमपुर किसान नरसंगार में अंदाताओं के साथ कुई कुरूरता को पूरे देश ने देखा आपको ये जानकारी भी है कि किसानों को अपनी गारी से कुचलने का मुख्य आरोपी आपकी सरकार के केंद्रिय ग्रिह राजमंत्री का बेटा है राजनीतिक दबाव के चलते इस मामले में उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरुआत से ही नियाय की आवाज को दबाने की कोशिश किया मान्य उच्तम नियालयले ने इस संदर्भ में कहा है कि सरकार की मन्शा देखकर लगता है कि सरकार किसी विशेश आरोपी को बचाने का प्रयास कर रही है तो सुना प्रेयंका ने क्या कहा? प्रियंका ने कहा, ऐसा लग रहा है कि किसी विशेश आरूपी को बचाने की कोशिश कर रही है, लगातार शुरुवात से ही पूरी जो कॉंग्데र्स बाती आक्टमक रही है, चाहे वो प्रियंका गादियो या फिर अध्य जो नेता हो लगा राच प्रिएंग का मीडिया के सामने आए उन्होंने फिर से वही सवाल उठाएं लखिम्पूर केस को लेकर उन्होंने कहा कि मैंने पिया मोधि winning को चिछदी लिखी हैं लखिम्पूर मामले को लेकर प्रियंगा काने सवाल दिया गया एक गाड़ी आए कुछलते हुए चली गये और उसकी बाद क्या कुछ कारवाई हुई है लगतार समुद्दे को उठाती रही है कॉंग्रिस